Gehu Kharidi in MP. Madhya Pradesh में आज से गेहूं की खरीदी, एक दिन में आएंगे छह किसान। गेहूं लाने वाले वाहन में दो व्यक्ति से ज़्यादा न बैठें। शारीरिक दूरी का पालन करें। बुजुर्ग व्यक्तियों को फसल बेचने के लिए न भेजा जाए। यदि कोई अन्य व्यक्ति परिवार में नहीं है तो किसी को नामांकित भी किया जा सकता है। खरीदी केंद्रों में भीड़ न लगे, इसके लिए एक दिन में एक केंद्र में सिर्फ छः किसानों को बुलाया जाएगा। खरीदी केंद्र के कर्मचारियों को भी कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। आपस में कम से कम तीन मीटर की दूरी रखते हुए काम किया जाए। कानूनी व्यवस्था के लिए पुलिस बल तैनात हो। चुनाव की तरह संवेदनशील केंद्र भी चिन्हित कर सुरक्षा के विशेष इंतजाम किए जाएं। केंद्रों में मास्क, सैनिटाइजर और हाथ धोने के लिए साबुन की व्यवस्था रखी जाए। कोरोना वायरस के फैलाव को लेकर हॉटस्पॉट बन चुके भोपाल, इंदौर और उज्जैन को छोड़कर प्रदेश में समर्थन मूल्य पर गेहूं की खरीदी बुधवार से शुरू होने जा रही है। शारीरिक दूरी का पालन कराने के लिए इस बार 4305 खरीदी केंद्र बनाए गए हैं। यहां प्रतिदिन सिर्फ छः किसानों को बुलाया जाएगा और इनसे खरीदी भी दो पाली यानी सुबह दस से डेढ़ और दोपहर दो से पाँच बजे तक की जाएगी। MSms भेजकर बुलावा। किसानों को फसल बेचने के लिए MSms देकर बुलाया जाएगा। किसानों को कहा गया है कि वे कोरोना के संक्रमण को देखते हुए मास्क लगाकर आएं और साबुन से हर दो घंटे में अच्छे से हाथ धोएं और शारीरिक दूरी का पालन करें। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किसानों को भरोसा दिलाया है कि एक एक दाना खरीदा जाएगा। एक एक दाना खरीदा जाएगा। गेहूं खरीदी 1925 के भाव से। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर गेहूं एक हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से खरीदा जाएगा। इस बार एक करोड़ मीट्रिक टन गेहूं का उपार्जन होने का अनुमान है। खाद्य नागरिक आपूर्ति ने इसी हिसाब से तैयारी की है। विभाग के प्रमुख सचिव शिवशेखर शुक्ला ने बताया है कि गेहूं खरीदी के लिए 21 लाख किसानों को MSms भेजे जाएंगे। इसमें उन्हें उपज लेकर आने की तारीख और समय भी बताया जाएगा। सेक्टर प्रभारी करेंगे निगरानी। गेहूं खरीदी के काम की निगरानी के लिए जिला अधिकारियों को सेक्टर प्रभारी बनाया गया है।
इसके साथ चिकित्सकों की टीम भी साथ रहेगी। जरूरत के मुताबिक केंद्रों पर किसानों का स्वास्थ्य परीक्षण भी होगा। धन्यवाद।